महिलाओं को जागरुक वए एक जुट्ता की अल्ग जगाने वाली श्रीमती नैना सिंग चोटाला वो सर्व प्रथम महिला थी जो चोटाला खांदान से राजनीती में अपने परिवार को और उचाईयों तक ले जाने के लिए उतरी थी आएए एक नजर इनके इस चुनौतियों भरे सफर पर डालते हैं महिलाओं को अक्सर अपने पती या बच्चो के नाम से जाना जाता है पर वहीं श्रीमती नैना सिंग चोटाला को अचपूरा देश अजे सिंग चोटाला की पत्नी या दुशन सिंग चोटाला की मा के नाम की जग़ अपने खुद के बलबूते पे जानते हैं नैना का सबसे महत्वपूर्ण लक्ष रहा है औरतों के हित के लिए काम करना इस लक्ष को पूरा करने के लिए इन्होंने हरी चुनरी चौपाल का आयोचन किया था इस रैली में नैना ने हर बर का भला करने का फ्रेंड लिया पर इनका हमेशा से ही खास तोर से महिलाओं को आगे बढ़ाने का सबना रहा है और इसी लोग प्रियता के चलते नैना सिंग चौटाला ने 2019 के चुनावों में कॉंग्रेस के उम्मीदवार रनवीर सिंग महेंदर को बाधड़ा में पूरे 13704 वोटों से माद दी सत्ता में आते ही नैना ने बाधड़ा के विकास के लिए काम करवाना शुरू कर दिया ना हे सिरफ बाइपास और सड़क बनवाना वलकि सरकारी कॉलेज खोलने की विधान सभासे मांग भी करी इनके जोरदार प्रयासों से मादड़ा में दो गेहों खरीत केंदर भी बन गए और तो और पंचायतों में औरतों को 50 प्रतिशत रिजरवेशन भी दिलवा दिया इनके इनी प्रयासों की वज़े से लोगों को प्यार इनके लिए दिन बर दिन बस बढ़ता ही जा रहा है हमने अकसर लोगों को नारे लगाते हुए सुना है कि बादड़ा की जनता की है आज माता नैना चौटाला पर है विश्वास आज महिला दिवस के अफसर पर हमने श्रीमती नैना सिंग्छाटाला के कड़क शासन वो अपनी जनता की प्रती कुमल हेड़े को भाली बांती परखा जिससे हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है समाज में ऐसे राजनेताओं की बहुत आवशकता है जो नाके बल हमारी उम्मीदे जगाएं बलकी उस पे पूर्ने रूप से खरे उतरें She is the face of every woman of the society, the trust of every Indian citizen and the need of a developing nation